इस वेजियो में हम डेली NCQ एक सीरीश शुरू करेंगे CDS के लिए जिसके अंदर हम CDS जो एक्जाम अभी November में होगा 14th of November को जो एक्जाम है उसमें जो question possibility है हर subject से related हम उनके question discuss करना शुरू करेंगे तो इससे तुमारी NCQ की practice होगी और different different MCQ से different different चीजे तुमें देखने को मिलेगे तो अगर अभी तक चैनल को सब्स्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्स्राइब जरूर करना और शुरू करते हैं पहले question के साथ में पहला question हमारा modern इंडिया से है which of the following battle ended with the treaty of alabad treaty of alabad जो हुई थी वो हुई थी तुमारी 12 अगस्त 1765 में ठीक है 1765 में हुई थी और ये एक लब एक battle हुई थी जो जिसमें Robert Clive थे और Robert Clive के opposite में थे शाह आलम टू शाह आलम टू ये मुगल इस समय चाह आलम टू उस समय के मुगल Emperor थे और Robert Clive ने इसको लीड किया था तो यहां पर शाह आलम टू के साथ में अवद और बैंगॉल के नवाब भी थे शामिल ठीक है तीनों ने मिलके वाल लड़ी थी Robert Clive British के EIC के किलाफ और इसमें की हार हुई थी तो इसके बाद एक treaty of Allahabad sign हुई ठीक है कब हुई 1765 में तो यह है battle of Buxer battle of Buxer के बाद जो की हुई थी 1764 में इसके बाद treaty of Allahabad sign हुई थी इस treaty की वहे से जो Britishers का जो एक तरीक है सकते हैं की Britishers की influence एंडिया में बढ़ गई थी around 40,000 square kilometer का पूरा area जो की taxable fertile land था यह Britishers के कबजे में आ चुका था तो treaty of Allahabad याद रखना important है battle of Buxer के बाद सॉरी 1764 not 1964 1764 और यह 1765 में during the Mughal period of Indian history the term parwana referred to जो चारबाश टाइप की terms है जो की Mughal period के time का काफी पूछी जाती है तो parwana जो term है वो use होती है order issued by the higher authority जब कोई higher authority order issue करती है तो उसे हम बोलते है parwana ठीक है अगर emperor कोई order issue करते है तो उसे बोलते है फर्मान यह तुम modern इंडिया में तुम काफी फ़र पढ़ चुकेंगे फर्मान पास किया था तो फर्मान अगर कोई emperor order देता है तो उसे बोलेंगे फर्मान अगर order of a member of royal family अगर किसी royal family के member ने order दिया है तो उसे बोलते है निशान ठीक है और और proceeding of provincial court जो provincial court की proceeding थी वो थी सिया हा हुजूर ठीक है तो अगर higher authorities का पूछता है तो परवाना ठीक है emperor फर्मान है और royal family के जो members इशू कर रहे हैं उनिशान और fourth one वह मैंसे मैंने यहाँ पर mention कर दिया है इस PDF को तुम download कर सकते हो IMA love army के telegram से ठीक है telegram पर PDF मिल जाएगी वहां से तुम यह PDF download कर सकते हो तो उसमें मैंने यह mention कर दिया है next question है after the battle of classi तो हमें option देखने कि इन दौनों में से option पहुंसे सही है ठीक है न की result क्या था significant concession for revenue from trade second option क्या रहा है it is resultant the East India Company gaining the greater military might which allowed them to push other European colonies power away from the Bengal battle of classi जब हुई थी यानी तुमारी battle of classi होती 1757 छीक है इसके साथ में black hole tragedy Azadi भी हम एक time सुनेंगे बट देखते हैं अभी इसको तो battle of classi जो थी 1757 में इसमें थे Robert Clive इसमें भी Robert Clive थे और Robert Clive के opposite थे Siraj Uddaula ठीक है Siraj Uddaula तो इसमें जो इसके reason थे मतलब इसमें क्या था कि Bengal of Nawaf जो Nawaf के Bengal थे उन्होंने Britishers को कुछ उन्हें privileges दिये हुथे trade के ठीक है तो उन privileges का जो Britishers ने हैं वो misuse करना शूरू कर दिया था तो एक reason यह था Blatter of Plassey का दूसरा reason क्या हो सकता है कि जो tax और duty उन्हें पे करनी थी trade के लिए वो उन्होंने tax और duty पे करनी बंद कर दी थी और उन्होंने fortification शूरू कर दी थी उन्होंने क्या किया गंस लगानी शूकरी जिसका रिजल्टेंट था Battle of Plassey ठीक है उससे पहले एक Black Hole Tragedy और होती है Black Hole of Bengal, sorry Black Hole of Kolkata भी उससे बोलता है Black Hole Tragedy तो Black Hole Tragedy में around 146 लोगों को एक ही छोटे से कमरे के अंदर मार दिया जाता है तो उसका अब जब यह Black Hole Tragedy हो जाती है उसका resultant होता है Black Hole Tragedy का जो retaliate करते है British उसे बोलता है Battle of Plassey in 1757 तो जो जो इसका result आया था उसके result में यह दौना option सही है ठीक है तो option both one and two अब पूछा है Black Hole Tragedy is associated with अभी हमने discuss किया Battle of Plassey 1757 में जो हुई थी कि इसमें क्या हुआ था कि 146 around people को एक ही छोटे है मतलब Britishers को एक छोटा सा order मिला हुआ था कि वो एक छोटा लेवल पे fort बना सकते हैं Bengal के अंदर बट उन्होंने अपने आपको build-up करना शुरू कर दिया हम पर उन्होंने fort काफी बड़ा बनाया काफी जो fort William हम सुनते हैं वो तो जो उसके नवाब है Bengal के उन्होंने उसके लिए एक छोटी सी वाल टाइप से कही उसमें क्या हुआ कि जो वह तो वहां से भाग गए और वहां पे around 146 लोग जो as a prisoner पकड़े गए थे उनको एक छोटे से रूम के अंदर बंद कर दिया गया जिसके कारण suffocation के कारण यह 146 जो people हैं मारे गए इसमें से around 26 या 23 लोग बचे थे जिंदा तो इस black hole tragedy मतलब इसमें around अगर देखा जाए तो Britishers के 120 परसन यहां पर मारे गए थे और उने एक छोटे से कमरे में मतलब दम वोट के मार दे गए एक तरीके से तुम कह सकते हो तो उसका जो retaliate Britishers ने किया था वो convert वह दा battle of प्लासी में ठीक है 1757 में इसमें Robert Cliveward से स्राजुत दौला हुआ था और इसमें स्राजुत दौला हार गया था फिर next question है the main objective of Prathna Samaj was to Prathna Samaj जो found की गई थी वो की गई थी 1867 में 1867 में इसे found गया था आत्मारांग पांडूरंग ने आत्मारां आत्मारां पांडूरंग ठीक है 1867 में इसको found किया आत्मारांग पांडूरंग थी तो इसमें क्या था यह Prathna Samaj का जो क्या था main objective यह monotheism की तरफ बोलते थे जाने को मतलब सिर्फ एक भगवान को मानने के लिए बोलते थे ठीक है इन्होंने widely सारे सारे religions की जैसे की जैनिजम हुआ Christianity हुई Buddhism हुआ सबकी जो religious teaching थी उनको accept किया था जो casteism का system इंडिया में था उसको यह deny करते थे विडो री marriage को प्रमोट करते थे ठीक है जो child marriage होती थी इसके खिलाफ थे यह child marriage के खिलाफ थे totally इसके प्रमोट कर रहे थे women's education के लिए को प्रमोट कर रहे थे यह चीक है तो प्रातना समाज जो found थी 1867 आत्मा रंग पांडू रंग ने यह idol worship के भी खिलाफ थे मतलब प्रातना समाज वाले idol worship के भी खिलाफ थे monotheism के लिए मतलब कि single god को pray करो यह इनका concept था तो इनका concept अगर हम देखें तो establishes तोतंतर इंडिया यह नहीं है फिर क्या securing social justice for oppressed मतलब यहाँ पर casteism जैसे की बात करें तो option B सही है ठीक है next question देखते है consider the following statement during the end of the 18th century the early 19th century a class of rich peasants known as जोटेदार ठीक है rich peasants जिसको हम जोटेदार बोलते हैं consolidate their position in wages acquired vast area of land यह ठीक है जोटेदार के उन थे जोटेदार वो लोग थे जो की rich peasants थे गाहों के अंदर मतलब जो अमीर थे ठीक है ना तो इनकी जो गाहों में position थी यह काफी थी और यह जो गाहों के लोग है उनने जो देखते ना पुरानी मूवीज में देखते हैं कि वो एक ठाकूर होता है मतलब जोटेदार वर लॉयल टू जमीदार एंड है यह गलत है जोटेदार खुद एक rich peasants थे तो यह जमीदार को help नहीं कर यह concept गलत है तो इसमें question क्या पुछा है which of the following statement is incorrect तो only two options ही होगा थीक है incorrect पुछा है correct ने पुछा है correct पुछा होता तो one सही होता तो याद रखना कि जोटेदार से related cds में already question आ चुका है तो जोटेदार है तुमारे rich peasants ठीक है कब 18th century के end में और starting of 19th century के शुरुआत में यह जोटेदार गाउं में बहुत जादा famous थे फिर पूछा है next question है during the time of British Raj the term amla refers to देखो जो यह वाली जो term है यह वाली जो term यहाँ पर लिखी है और इ यहाँ अगर यह जोटेदार की जगे अमला कर देता तो यह option सही हो जाता यह लोग है जो की help करते हैं officer of जमिदार यह जमिदार के officers हैं जो की उन्हें help करते है tax collection और इन सम्में ठीक है तो अगर हम पिछले वाले question की बात करें वहाँ पर जोटेदार की जगे अगर इस अमला आचारे विनोवा भावे ने start किया था आचारे विनोवा भावे ने इसे 1951 में तेलन गना से start किया था ठीक है यह एक तरीके से land gift movement था कब start हो था 1951 में एक इसको जो मतलब बोलते हैं इसको land gift movement भी बोलते हैं और इसको bloodless movement भी बोलते हैं bloodless movement और start किस ने किया था आचारे व इसमें क्या था कि कुछ जो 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 जिनके पास जमीन जादा थी वो डोनेट कर रहे था अपनी जमीन दूशरों को चीक है और एक चीज और यादव करने कि जो यह मतलब है एक वोलंटरी था इसा कोई जरूरी नहीं है कि प्रेशराइज नहीं चीजा थाonta कि किसी को तुम है अपनी जमीन दान करनी है वॉलनटरी थी आगर मलजी है तो दान कर सकते हैं तर वादरवाई सकोज जरूरत नहीं है तो यह पहला option इसका सही है second option गलत है क्योंकि इनिशेट महात्मा गांदी नहीं विनोबा भावे ने किया था फिर क्या है था वाइडेंट दा कॉंसेट अफ ग्रामदान एड़ोकेटे दा कॉमन ओनर्शिप ऑफ लेंड initially जब यह start हुआ तो यह movement 1952 तक 1952 तक आते आते यह movement ग्रामदान बन चुका था मतलब दान करने के लिए ठीक है इसको movement को ग्रामदान के नाम से जाने लगे थे तो third option भी सही होगा ठीक है तो भूदान movement किसने शूग किया था आचारे विनोबा भावे ने 1951 तेलेंगरा से start हुआ था इसमें voluntary हम land अपनी donate कर दे रहे थे कुछ हिस्सा land का donate कर रहे थे initially कुछ हिस्सा बाद में 1-6 कर दिया गया था तो यह याद रखना इस question में comment करो कि यह तेलन गना में जो आज ठीक है तेलन गना में कौन से village से start हुआ था यह movement किस village से start हुआ था यह इसका answer comment करना फिर next question है Kuka revolt of Punjab Kuka revolt क्या है Kuka revolt जो के founder जो थे मतलब इस revolt यह 1840 में श्रू हुआ था 1840 में सबसे पहले गार श्रू किया गया था और यह बगत जवाहर लाल बगत जवाहर लाल ने start किया था 1840 में और यह मत्तब एक तरीके से था कि यह सिखिजन को थोड़ा सा reform करना चाते थे जो उसके अंदर कमियां उन्हें दिख रही थी वो उसको reform करना चाते थे जैसे कि एक example मैं दों कि यह जो consumption of meat, alcohol और drugs से था उसको यह हटाना चाते थे जो इंटर कास्ट इंटर मैनेज के यह चाते थे कि लोग करें विडो री मैनेज को उन्होंने प्रमोट किया था तो इसको हम देखते हैं कि अब क्या होगा making sick land independent from British control यह गलत है achieve justice from the martyr of Punjab यह भी गलत है the freeing the grudwara's sick temple from control of ignorant and corrupt महंत यह भी गलत है reforming the sick religion देखो reform की बात कर रहा है sick religion by removing abuses, superstition and ill practices तो option number D is the correct one यह दखना 1840 में बगत जवाहर लानने से start किया था जो sickism में नामधारी six sect है नमधारी ठीक है यह भी इनों नहीं start कि थी बगत जवाहर लानने तो यह हमारे कुछ कोशन थे जो हमने history के लिए है important है for serious purpose ऐसे ही daily हम किसी ना किसी subject के 10-10 बारा-बारा कोशन को pick करेंगे उसको discuss करेंगे अगर वीडियो अच्छी लगी है वीडियो informative थी तो वीडियो को like जरूर करना share करना अपने दोस्तों के साथ में चैनल को subscribe करना आज के लिए बस इतना ही जल्दी मिलेंगे next video के साथ में जाहिन जाबहरत